नमस्कार आप देख रहें नियूजिक और मैं हूँ आपके साथ पूजा प्रथम किसानों के साथ कोई धोका ना हो उनके साथ किसी भी तरहे का कोई फरजी बारा ना हो सहकारिता विभाक की और से राज जे स्तर ये काले करम आयोजित किया गया जिसमें मुख्य मंद्री अशोक गहलोध द्वारा सहकारी मोबाइल ATM WIN का उधगाटन किया गया मुख्यमंद्री अशोग गहलोद ने अपने उद्वोधन के बाद एटियम विन को भी हरी जंडी दिखा कर शेत्र के लिए रवाना किया सहकारी शेत्र में फर्सली रिंड के ऑनलाइन सिस्टम में कई बार देखा जाता है कि कई किसानों को लंबे समय में आवेतन करने के बाद भी उन्हें लोन नहीं दिया जाता और कई बार किसान लोन लेता भी नहीं है लेकिन फिर भी कोई दूसरा व्यक्ति उसके नाम से लोन ले लेता है इस तरह के कई फर्जी बाड़े सामने आए हैं लेकिन अब किसानों के साथ ना ही तो कोई दोखा होगा और ना ही किसी तरह का कोई फर्जी बाड़ा होगा ओनलाइन फर्सली रिण वित्रण में किसानों को आविदन करती ही तुरंथ ही लोन मिल जाएगा अपने भाशन के दौरान मुख्यमंत्रिया शोग गहलोत ने कहा कि सरकार किसानों के साथ हमीशा खड़ी है किसानों को कभी भी खाद पीच की कभी नहीं होने देंगे सहकारिता विभाग द्वारा आयोजेत राजेस थर्य कारिकरम में ओनलाइन फर्सली रिण वित्रण की शुरूआत करते हुए सबसे पहले कोटा चिले के किसान हेमराज को 10,000 रुपे का ओनलाइन फर्सली रिण मुखतान किया गया मुख्यमंत्री गहलोद ने किसानों से संबाद व्यक्त करते हुए उनका धन्यवाद किया और आपस में बाचित की शुरूआत राम राम साह से की अलग-अलग जिलों से आई किसानों ने कॉंग्रेस सरकार के कारेकाल में हुई कर्ज माफी को लेकर गहलोद से संबाद किया तो वहीं कोटा चिले के किसान तुलसी राम ने मुख्यमंत्री गहलोद से वेब कास्ट के माध्यम से रूबरू होते हुए बाचित की वहीं जैपुर के हातोच से कारेक्रम में आई किसान ने कहा कि सरकार ने हमारा फर्स्टली रिंड माफ किया है और आगे के लिए रिंड देने की ऑनलाइन ववस्ता की है हमारा पिछे तरह जालू पे माफ हो गए और जो हमारे कर्ज में थे नो वो कर्ज माफ होने से दूसरे के पास में पैसा नहीं लेना पड़ा और हमारे मुक्त होने से हम बच गए इसके साथ ही गहलो सरकार ने कहा कि चुनाप के समय कोशना पत्र में राहूल गांदी ने किसानों से जो वादा किया था हमने सरकार बनते ही कर्ज माफी कर वह वादा पूरा किया है और आगे भी हम ऐसे ही किसानों के लिए कारे करते रहेंगे वह इस कारिक्रम में सहिकारिता राचे मंतरी टीका राम जूली ने कॉंगर सरकार और गहलोत की प्रशन सा करते हुए कहा कि मुक्खे मंतरी गहलोत हमेशा किसानों के चहते और मसीहा बने रहे हैं और किसानों की हिद में कई सारे काम किये हैं और आगे भी करते रहेंगे। इसके साथ ही उन्होंने किसानों की लिए बजट में की गई गोशना उपर कहा कि यह तो कीवल ट्रेलर है। किसानों की हिद में पूरी फिल्म अभी बाकी है। कोई जीवन का ऐसा सोपान नहीं जिसके लिए गहलोचाब नहीं की हो जब बच्चा पैदा होता है तब से लेकर जब भुजरुग समसान तर जाता है तब तक की व्यवस्ता अधिने गहलोचाब ने की है आपके साहे आयान जीवन के जो है उन सब के आपकी व्यवस्ता की है अ काम लंबे समय से चला आ रहा है लेकिन अब इलक्ट्रोनिक का जमाना है वहीं कॉम्रेस सरकार गहलोत के नदरत में किसानों को ऑनलाइन फसली रिंड देने का काम करने जा रही है इसके लिए किसान अब सोसाइटी के चकर नहीं लगाएंगे किसानों को केबल इमित्र या कंप पाइल वेन की भी व्यवस्ता की गई है और जल्दी ही एटियम वेन की संख्या पढ़ा कर हर ग्राम पंचाइट और तहसील तक इसकी सूविदा को पहुंचाया जाएगा सब्सक्राइटा के सेत्र में वर्षों से सरकारी बेंको दुवारा राम शेवा सरकारी समीति के मारपाग रिंग देने का काम वर्षों से चला हरा है और वो मेनिवल सिस्टम था समय उस समय से था इलेक्रणी जमाना नहीं था और आज से दिया जाता था लेकिन अब उसे जमाना मतला है इलेक्रणी का जमाना है और विपाप सम्वाना था मुख्यमंत्री केहलोथ ने अपने उद्बोधन में कहा कि किसानों के फायदे के लिए हमने बजट में हर गाओं में नंदी कौशला खोली जाने की गोशना की है इसके साथ उन्होंने कहा कि अभी आधुनिक युग का समय है और टेक्नलोजी का समय है इसी को ध्यान में रखते हुए हमने ऑललाइन फसली रिंड की व्यवस्ता की शुरुवात की है जिसमें आप घर बैठे मोबाईल से फसली रिंड के लिए आविदन कर फसली रिंड प् लेकिन आप केसानों को खीती के साथ साथ उससे संबंदित उद्योग भी इस्थापित करने चाहिए इसके लिए हमारे प्रयास जारी है और विभाग को निर्देश भी दे रखे हैं सरकार इस बारे में केसानों की पूरी मदद करेगी वही मुख्यमंद्री गहलोत ने ऑनल हमने ऑनलाइन फ़स्थ लेरिंट वित्रण की व्यवस्था की है इसमें किसानों के साथ ना ही कोई दोका होगा और ना ही कोई फरजी बाड़ा अब हमने जो तर्वीज करी हैं अब हम उटेवाली आदार कार्ड आदारी करदा माफ करने की पुरी जयांच हो रही है कौन असली करदेदार है को करदा माफ हो रहा है कि वो तो ख़ली मिगते हैं कि फूचर के अंदर आप देश्चिंद रहें ऐसी में तकी जारी है आपके नाम से कुछ साजी बाड़ा ने कि और अभी में से जूली ने कहा था आईजर ने ने कहा कि यह बात बहुत मैट निरी परेंगे अभी जो यह लोग इस प्रत्र है लेश के अजर दुनाय करते हैं कि वो आप अट्यम की नंबर लेकर के अप बैंबर के ने कहां ने करते हैं कि यह बात कहता हुआ कि अच्छा लगा कि इसके फायदे मिलेंगे कितने किसानों को इन देखिए आज मानेनी मुख्यमंत्री महदय की मुख्यातित्त में एक बहुत बड़ा कारिक्रम आज राजसान के समस्त जिलों से आये कृशक बंदूों की उपस्तिती में आहूत किया है इसके माध्यम से आज से ओनलाइन वित्रन का कारिक्रम शुरू कर दिया गया है लगबग 5 लाख किसानों के पंजियन हमें प्राप्त भी हो चुके हैं प्रकिरिया ओनलाइन प्रारंब है हमारे कृशक बंधू किसी भी GSS पर या इमित्रा पर जाकर कि अपना पंजियन कर सकते हैं और उनको पहली बार ये विवस्ता की गई है कि आधार आधारित और बायोमेट्रिक अंगुठा लगाने के बाद सच्चे किसान को ही लोन दिया जाए जो पहले हमेशा है शिकायते आया करती थी कि कागज में एंट्री हो गई घोस्ट एंट्री हैं जिसमें आदमी ही नहीं उनको लोन मिल गया उनका लोन माफ हो गया उन तमाम शिकायतों का निराकरण अपकी बार हो जाएगा और जो सच्चा किसान है उसको लोन मिलेगा और जो इस प्रकार की बदमाशिया करते हैं उनका निराकरण हो जाएगा जी बिलकुल जैसे कि आपने देखा है कि लगभग एक हजार एटीम लगाने की सरकार की मनशा है जो मोबाइल वैन है वो मोबाइल वैन भी यहां से भेज दी गई है उसका कारिक्रम भी हमने बना दिया है वह अलग लग पंचायतों में जाएगी वहां पर किशक बंधू अपना पैसा निकाल सकेंगे जितनी भी बैंक में सकायता शेत्र को इस आंदूलन को और आगे बढ़ाने की काफी गुंजाइश है तो हम सब मिल करके इसको उस दिशा में लेकर के जाएंगे फिलाल के लिए समाचारों में इतना ही देश तुनिया की तमाम ख़बरों की जानकारी के लिए देखते रहें नमस्कार